हेलो फ्रेंड्स, मैं पूजा स्वागत करती हूं आपका आपके अपने YouTube channel The Exam Tutor में। दोस्तों, SSC CGL की GK GS की previous year question की सीरीज़ में ये हमारी ट्वेंटी सिक्स्थ video है। इससे पहले 25 क्वेश्चन पेपर्स की वीडियोस मैं अपलोड कर चुकी हूँ, उनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखी हैं तो प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। और इन सारी वीडियोस की पीडीएफ आपको हमारे telegram channel The Exam Tutor पर मिल जाएगी। telegram channel का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप डायरेक्ट वहां से जाकर telegram channel को ज्वाइन कर सकते हैं और इन सारी वीडियोज़ की पीडीएफ को अवेल कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, 75 hard challenge की इस सीरीज़ के इसी सीक्वेंस को आगे बढ़ाते हुए आज के इस वीडियो में हम करने वाले हैं 2021 का थर्टीन अगस्त का शिफ्ट वन का पेपर। तो चलिए बिना देरी करते हुए बढ़ते हैं अपने क्वेश्चन पेपर की ओर, जिसमें हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, Who among the following was elected as the president of Veterinary Council of India in January 2021? निम्नलिखित में से किसे जनवरी 2021 में भारतीय पशु चिकित्सा परिषद के अध्यक्ष के रूप में चुना गया था? तो देखिए, वेटरनरी काउंसिल ऑफ इंडिया जो है इसकी स्थापना वेटरनरी काउंसिल ऑफ इंडिया 1984 के तहत की गई थी। किसके तहत? वेटरनरी काउंसिल ऑफ इंडिया 1984 के तहत इसकी स्थापना की गई थी। और किस मंत्रालय के तहत इसकी स्थापना की गई थी? तो कृषि मंत्रालय, कृषि मंत्रालय के तहत जो है इसकी स्थापना की गई थी। और ये काउंसिल है कहाँ पर? तो ये दिल्ली में है। कहाँ पर है? दिल्ली में है। और इसके जो अध्यक्ष हैं यानी कि इनके जो प्रेसिडेंट हैं 2021 में किसे चुना गया है? तो उमेश शर्मा को जो है 2021 में इसके प्रेसिडेंट के रूप में नियुक्त किया गया था। तो याद रखिएगा, इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, Which of the following statements about Swami Dayanand Saraswati is incorrect? Swami Dayanand Saraswati के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? तो देखिए, देख लेते हैं स्वामी दयानंद सरस्वती के बारे में इनमें से कौन सा कथन गलत है। तो देखिए, सत्यार्थ प्रकाश जो है ये किसके द्वारा लिखी गई है? ये लिखी गई है स्वामी दयानंद सरस्वती के द्वारा, तो ये बिल्कुल ठीक हो जाएगा। आर्य समाज की स्थापना इनके द्वारा की गई थी, स्वामी दयानंद सरस्वती के द्वारा जो है आर्य समाज की स्थापना की गई थी। कब की गई थी? तो 1875 में जो है इसकी स्थापना की गई थी। उनका जन्म स्थान गुजरात था, तो उनका जन्म जो है गुजरात में हुआ था, ये बात भी बिल्कुल ठीक है। ब्रह्म समाज के संस्थापक थे। तो देखिए, स्वामी दयानंद सरस्वती जो है ये ब्रह्म समाज के संस्थापक नहीं थे। ब्रह्म समाज की स्थापना की गई थी किसके द्वारा? राजा राम मोहन राय के द्वारा। और कब की गई थी? तो 1828 में जो है इसकी स्थापना की गई थी। तो देखिए, इसमें यही हमारा गलत हो जाएगा और इसमें गलत ही पूछा है, तो इसका क्वेश्चन का आंसर हमारा बनेगा ऑप्शन डी। अब देखिए, स्वामी दयानंद सरस्वती का जो मूल नाम था मूल शंकर था। क्या नाम था? मूल शंकर जो है इनका मूल नाम था। और इन्हें हिंदुस्तान का मार्टिन लूथर भी कहा जाता था। क्या कहा जाता था? तो हिंदुस्तान का मार्टिन लूथर जो है स्वामी दयानंद सरस्वती को कहा जाता था। तो याद रखिएगा, इस क्वेश्चन का आंसर बनेगा हमारा ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, Who among the following had written Kitab-ul Hind that gave an incisive description of early 11th century India? निम्नलिखित में से किसने किताबुल हिंद लिखी थी जिसमें 11वीं शताब्दी के आरंभिक भारत का तीखा विवरण दिया गया था? तो देखिए किताब उल हिंद लिखी गई थी अल बरूनी के द्वारा। अल बरूनी के द्वारा जो है किताब उल हिंद लिखी गई थी। अल बरूनी जो है ये एक ईरानी विद्वान था। देखिए एक चीज़ और याद रखिएगा, किताब उल हिंद जो है इसको तारीख उल हिंद भी कहा जाता है। तो याद रखिएगा क्योंकि एग्जाम में दोनों से लेकर क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि किताब उल हिंद किसके द्वारा लिखी गई थी या फिर तारीख उल हिंद किसके द्वारा लिखी गई थी। तो ये अलबरूनी के द्वारा लिखी गई थी और ये किस भाषा में लिखी गई थी, तो अरबी भाषा में जो है ये किताब लिखी गई थी, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, Which of the following is the application of sciences such as physics, chemistry, biology, computer science and engineering to matters of law and to the identification of various facts of civilian investigation? निम्नलिखित में से कौन सा कानून के मामलों और नागरिक जांच के विभिन्न तथ्यों की पहचान के लिए भौतिकी, रसायन विज्ञान, जीव विज्ञान, कंप्यूटर विज्ञान और इंजीनियरिंग जैसे विज्ञान का अनुप्रयोग है? तो देखिए कानून के मामलों में जो है विभिन्न तथ्यों की पहचान के लिए अलग-अलग जो विज्ञान है जैसे भौतिकी, रसायन विज्ञान, जीव विज्ञान, कंप्यूटर विज्ञान और इंजीनियरिंग जैसे विज्ञान का अनुप्रयोग क्या कहलाता है, तो ये कहलाता है फोरेंसिक विज्ञान या फोरेंसिक साइंस इसको कहा जाता है। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, as per the union budget of 2021-22 how many regional national institutes of virology will be set up? 2021-22 के केंद्रीय बजट के अनुसार वायरोलॉजी के कितने क्षेत्रीय राष्ट्रीय संस्थान स्थापित किए जाएंगे? तो देखिए जो 2021-22 का केंद्रीय बजट था ये पहला डिजिटल केंद्रीय बजट था और इसे किसके द्वारा पेश किया गया था, तो केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण के द्वारा जो है इसे पेश किया गया था। और इसमें केंद्र सरकार ने वायरोलॉजी के 4 क्षेत्रीय संस्थानों की स्थापना की घोषणा की थी। कितने? 4। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, in Leh the first ever ice climbing festival was celebrated in dash L in January 2021। Leh में पहला बर्फ का चढ़ने का, बर्फ पर चढ़ने का उत्सव जनवरी 2021 में किस घाटी में मनाया गया? तो देखिए लेह में जो है आइस क्लाइंबिंग फेस्टिवल का आयोजन किया गया पहली बार, और किस घाटी में किया गया, तो नुब्रा घाटी में जो है इसका आयोजन किया गया और नुब्रा एडवेंचर क्लब द्वारा जो है इसका आयोजन किया गया था। इसका आयोजन क्यों किया गया, तो शीतकालीन पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए जो है इस उत्सव को मनाया गया लेह में। और कितने दिनों तक चला ये, तो 7 डेज तक जो है इसका आयोजन किया गया। और इसमें कितने प्रतिभागियों ने भाग लिया, तो इस इवेंट में जो है 18 प्रतिभागियों ने जो है भाग लिया। तो इस क्वेश्चन का आंसर याद रखिएगा हमारा क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए नुब्रा घाटी। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, Which of the following places is famous for a copper mine? निम्नलिखित में से कौन सा स्थान तांबे की खान के लिए प्रसिद्ध है? तो देखिए तांबे की खान के लिए प्रसिद्ध है खेतड़ी। खेतड़ी जो है ये राजस्थान के झुंझुनू जिले का एक कस्बा है और ये अरावली पर्वतमाला की तलहटी में स्थित है। तो याद रखिएगा इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा हमारा option A Khetri. Next question देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, Who among the following was one of the founders of the Hindustan Republic Association? निम्नलिखित में से कौन हिंदुस्तान रिपब्लिक एसोसिएशन के संस्थापकों में से एक था? तो देखिए हिंदुस्तान रिपब्लिक एसोसिएशन की स्थापना की गई थी अक्टूबर 1924 में जो है इसकी स्थापना की गई थी। और इसकी स्थापना किसके द्वारा की गई थी? तो कुछ क्रांतिकारी थे जिसके द्वा-, जिनके द्वारा इसकी स्थापना की गई थी, जैसे कि रामप्रसाद बिस्मिल, योगेश चंद्र चटर्जी, चंद्रशेखर आजाद और सचिंद्र सान्याल। इनके द्वारा जो है कानपुर में, कहाँ पर? कानपुर में जो है हिंदुस्तान रिपब्लिक रिपब्लिक एसोसिएशन की स्थापना की गई थी। तो इस क्वेश्चन का आंसर बनेगा रामप्रसाद बिस्मिल। रामप्रसाद बिस्मिल जो है हिंदुस्तान रिपब्लिक एसोसिएशन के संस्थापकों में से एक थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, in which of the following years was the planning commission of India setup? निम्नलिखित में से किस वर्ष में भारत के योजना आयोग की स्थापना की गई थी? तो देखिए योजना आयोग की स्थापना की गई थी fifteen of March, fifteen of March 1950 को जो है इसकी स्थापना की गई थी। और इसको बाद में किसके द्वारा रिप्लेस किया गया? तो इसको जो है नीति आयोग के द्वारा जो है बाद में रिप्लेस कर दिया गया था। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा 1950, ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, Baghmara pitcher plant sanctuary is located in which of the following states? Baghmara pitcher plant अभ्यारण्य निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? तो देखिए बाघमारा पिचर प्लांट अभ्यारण्य जो है ये कहाँ पर स्थित है? तो ये है मेघालय में। इसको पिचर प्लांट नाम क्यों दिया गया है? इसको पिचर प्लांट इसलिए दिया गया है क्योंकि पिचर प्लांट और नेपेंथीज जैसे प्लांट जो हैं यहाँ पर पाए जाते हैं इस अभ्यारण्य में। नेपेंथीज जो है ये यहाँ की एक एंडेमिक स्पीसीज है, इसीलिए इसको बाघमारा पिचर प्लांट अभ्यारण्य कहा जाता है। अब देखिए, बात आती है मेघालय की, तो मेघालय के कुछ और भी नेशनल पार्क्स और जो हमारी सेंचुरीज़ हैं वो हैं, उनको देख लेते हैं हम। तो देखिए नोकरेक जो है ये कहाँ पर है? तो नोकरेक भी मेघालय में स्थित है। नारपून, नारपून जो है ये भी कहाँ पर है? ये भी मेघालय में है। बलपक्रम, बलपक्रम जो है ये भी कहाँ पर है? ये भी मेघालय में है। और नोंग खिलेम, नोंग खिलेम जो है ये भी कहाँ पर है? ये भी मेघालय में है। तो याद रखिएगा इस क्वेश्चन का आंसर होगा हमारा option D Meghalaya. Next question देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, In December 2020, the Ministry of Home Affairs declared the entire state of Dash as a disturbed area for 6 more months under the Armed Forces Act 1958. दिसंबर 2020 में गृह मंत्रालय ने सशस्त्र बल अधिनियम 1958 के तहत पूरे किस राज्य को 6 और महीनों के लिए अशांत क्षेत्र घोषित किया? तो देखिए दिसंबर 2020 में गृह मंत्रालय ने सशस्त्र बल अधिनियम 1958 के तहत नागालैंड राज्य को जो है 6 और महीनों के लिए अशांत क्षेत्र घोषित किया था। तो इस क्वेश्चन का आंसर बनेगा हमारा option C Nagaland. Next question देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, Who among the following won the third Rabindranath Tagore Literary Prize for his novel The City and the Sea in December 2020? निम्नलिखित में से किसने दिसंबर 2020 में अपने उपन्यास the city and the sea के लिए तीसरा रविंद्रनाथ टैगोर साहित्यिक पुरस्कार जीता है? तो देखिए राज कमल झा ने जो है तीसरा रविंद्रनाथ टैगोर साहित्यिक पुरस्कार जीता है और ये पुरस्कार इन्हें किस लिए मिला है? तो इनके उपन्यास the city and the sea के लिए जो है इन्हें इस पुरस्कार से नवाजा गया है। तो याद रखिएगा इस क्वेश्चन का आंसर बनेगा हमारा ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, In which of the following years was the second round table conference in London held? निम्नलिखित में से किस वर्ष लंदन में दूसरा गोलमेज सम्मेलन आयोजित किया गया था? तो देखिए दूसरा गोलमेज सम्मेलन जो है ये कहाँ पर आयोजित किया गया था? तो लंदन में किया गया था। कब से कब तक चला? तो देखिए 7 सितंबर 1931 से जो है 1 दिसंबर 1931 तक जो है ये जो दूसरा गोलमेज सम्मेलन था इसका आयोजन किया गया था और इसमें गांधी जी ने भाग लिया था। देखिए गांधी इरविन समझौता जो है ये भी दूसरे गोलमेज सम्मेलन से संबंधित है, तो ये भी याद रखिएगा। और तीनों गोलमेज सम्मेलन जो है पहला, दूसरा, तीसरा जो है ये तीनों ही कहाँ पर हुए थे? तो ये तीनों ही लंदन में हुए थे। तो इस क्वेश्चन का आंसर बनेगा हमारा ऑप्शन ए 1931। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, unique transaction reference number is a dash character code used to uniquely identify a transaction in the RTGS system. अद्वितीय लेन देन संदर्भ संख्या एक कितने नंबर का वर्ण कोड है जिसका उपयोग आरटीजीएस प्रणाली में लेन देन की विशिष्ट पहचान करने के लिए किया जाता है? तो देखिए यूनिक ट्रांजैक्शन रेफरेंस नंबर जो होता है इसका उपयोग किया जाता है आरटीजीएस सिस्टम में। आरटीजीएस सिस्टम में जो है ट्रांजैक्शन को आइडेंटिफाई करने के लिए एक नंबर होता है जिसे कहा जाता है यूनिक ट्रांजैक्शन रेफरेंस नंबर। इसमें पूछा है ये कितने कैरेक्टर का कोड होता है, तो देखिए ये होता है 22 कैरेक्टर का कोड। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, Who among the following is a Padma Vibhushan awardee of 2021? निम्नलिखित में से कौन 2021 का पद्म विभूषण पुरस्कार विजेता है? तो देखिए 2021 में पद्म विभूषण पुरस्कार से सम्मानित किया गया था सुदर्शन साहू को। सुदर्शन साहू जो हैं ये उड़ीसा के एक भारतीय मूर्तिकला के कलाकार हैं और इन्हें 2021 में जो है पद्म विभूषण पुरस्कार से नवाजा गया है। तो इस क्वेश्चन का आंसर बनेगा हमारा option A Sudarshan Sahu. Next question देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, Which of the following is not a town और city on the west coast of India? निम्नलिखित में से कौन सा भारत के पश्चिमी तट पर स्थित एक शहर या कस्बा नहीं है? तो देखिए इनमें से जो है हमें तीन दिए हैं पश्चिमी तट पर स्थित, और इनमें से एक जो है वो पश्चिमी तट पर स्थित नहीं है, वो हमें पहचानना है, वो हमें बताना है। तो देखिए सूरत जो है ये गुजरात का एक शहर है, गुजरात जो है ये कहाँ पर स्थित है? तो ये वेस्ट में स्थित है, यानी कि पश्चिमी तट पर है। कारवार और मंगलोर जो है ये कर्नाटक में स्थित है, और कर्नाटक भी कहाँ पर है? ये भारत के पश्चिमी तट पर स्थित है। लेकिन जो गोपालपुर है, गोपालपुर जो है ये उड़ीसा का एक तटीय शहर है और ये भारत के पूर्वी तट पर स्थित है। तो याद रखिएगा इस क्वेश्चन का आंसर बनेगा हमारा option B Gopalpur. Next question देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, Which of the following is a process in which hot less dense materials rise upward and are replaced by colder more dense materials? निम्नलिखित में से कौन सी वह प्रक्रिया है जिसमें गर्म कम सघन पदार्थ ऊपर की ओर उठते हैं और उसकी जगह ठंडी अधिक सघन पदार्थ ले लिए जाते हैं? तो देखिए जो गर्म और कम सघन पदार्थ होते हैं वो ऊपर की ओर उठते हैं और उसकी जगह पर ठंडी और अधिक सघन वाले पदार्थ ले लेते हैं। इस प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? तो इस प्रक्रिया को कहा जाता है संवहन या कन्वेक्शन जो है इस प्रक्रिया को कहा जाता है। तो इस क्वेश्चन का आंसर बनेगा हमारा ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, Who among the following replaced Morarji Desai as the Prime Minister of India in 1979? निम्नलिखित में से किसने 1979 में भारत के प्रधानमंत्री के रूप में मोरारजी देसाई का स्थान लिया था? तो देखिए मोरारजी देसाई का जो कार्यकाल था वो कब से कब तक था? तो 24 मार्च, 24 मार्च 1977 से जो है 28 जुलाई 1979 तक जो है इनका कार्यकाल था। और इनसे पहले कौन प्रधानमंत्री थे? तो इंदिरा गांधी जो है इनसे पहले प्रधानमंत्री थी। और इनके बाद में जो है प्रधानमंत्री का पद किसने ग्रहण किया? तो चौधरी चरण सिंह ने जो है इनके बाद प्रधानमंत्री का पद ग्रहण किया था। तो इस क्वेश्चन का आंसर बनेगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, Which of the following has the same dimension as that of linear momentum? निम्नलिखित में से किसका आयाम रैखिक गति के समान है? तो देखिए जो इम्पल्स होती है या आवेग होती है, आवेग का आयाम और रैखिक गति का जो आयाम होता है वो एक समान होता है। तो याद रखिएगा इस क्वेश्चन का आंसर बनेगा ऑप्शन ए आवेग। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, Gurdwara Patalpuri Sahib is located on the bank of river. Gurdwara Patalpuri Sahib किस नदी के तट पर स्थित है? तो देखिए पातालपुरी साहिब जो है ये पंजाब के रूपनगर जिले में स्थित है और ये सतलुज नदी के तट पर स्थित है। किस नदी के तट पर? सतलुज नदी के तट पर ये स्थित है। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, Who won the Toyota Thailand Open women's singles title in the Bangkok in January 2021? जनवरी 2021 में बैंकॉक में टोयोटा थाईलैंड ओपन महिला एकल खिताब किसने जीता? तो देखिए जनवरी 2021 में जो है बैंकॉक में टोयोटा थाईलैंड ओपन महिला एकल का खिताब जो है ये जीता है कैरोलिना मैरिन ने। किसने? कैरोलिना मैरिन ने। और इन्होंने किसे हराया था? तो ताइवान की ताई जू, ताई जू यिंग, इन्हें जो है इन्होंने हराकर जो है इस खिताब को अपने नाम किया था। तो इस क्वेश्चन का आंसर बनेगा हमारा option B, Carolina Marin. Next question देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, Which of the following schemes is aimed at helping accelerate the uptake of broadband internet services? निम्नलिखित में से किस योजना का उद्देश्य ब्रॉडबैंड, ब्रॉडबैंड इंटरनेट सेवाओं में तेजी लाने में मदद करना है? तो देखिए किस योजना का उद्देश्य ब्रॉडबैंड इंटरनेट सेवाओं में तेजी लाने में मदद करना है? तो पी वी, पीएम वानी, प्रधानमंत्री वाईफाई एक्सेस नेटवर्क इंटरफेस इसे कहा जाता है। और इस योजना का उद्देश्य जो है ब्रॉडबैंड इंटरनेट सेवाओं में तेजी लाना है। तो इस क्वेश्चन का आंसर बनेगा हमारा ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, is the structural and functional unit of kidney. Kidney की संरचनात्मक और कार्यात्मक इकाई क्या है? तो देखिए जो नेफ्रॉन होती है, नेफ्रॉन जो है स्ट्रक्चर और फंक्शनल यूनिट होती है किडनी की। तो याद रखिएगा इसका आंसर बनेगा हमारा option A nephron. Next question देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, electron volt is a unit of. Electron volt किसकी एक इकाई है? तो इलेक्ट्रॉन वोल्ट जो है ये ऊर्जा की इकाई होती है, एनर्जी की जो इकाई होती है या यूनिट होती है उसे कहा जाता है इलेक्ट्रॉन वोल्ट। इसको ई वी से यानी कि इलेक्ट्रॉन वोल्ट से इसको डिनोट किया जाता है। और एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट, एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट जो है 1.602 multiply by ten to the power minus nineteen joule के बराबर होता है। तो यह, ये भी याद रखिएगा। इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा हमारा option D energy. Next question देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, for which of the following franchise team did A B de Villiers play in I P L 2022? A B de Villiers ने आईपीएल 2022 में निम्नलिखित में से किस फ्रेंचाइजी टीम के लिए खेला? तो देखिए 2022 के जो आईपीएल हुए थे उसमें ए बी डिविलियर्स ने किस फ्रेंचाइजी टीम के लिए खेला था? तो रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर के लिए जो है ए बी डिविलियर्स ने 2022 के आईपीएल में खेला था। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा हमारा option B. A B de Villiers जो हैं ये दक्षिण अफ्रीका के खिलाड़ी हैं, तो ये भी याद रखिएगा। तो इस क्वेश्चन का आंसर बनेगा ऑप्शन बी। सो फ्रेंड्स, ये हमारे 25 क्वेश्चंस यहीं कंप्लीट होते हैं। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आई होगी और ये वीडियो आपको अच्छी लगती है, हेल्पफुल लगती है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नए क्वेश्चन पेपर के साथ। तब तक के लिए wish you all the best, take care and thank you.